चांदी के कुछ यहूदी टुकड़े हैं, लेकिन बस मेरी दृष्टि से बाहर निकलो। कितना भोला, तुमने मेरे साथ कितना अशिष्ट किया। आपने सोचा था कि मैं आपके सोने को तरसता हूँ, जबकि मुझे आपकी भलाई की रचना करने के लिए केवल स्वर्गीय भावनाएं थीं। ओह, तुमने मेरा दिल कैसे तोड़ दिया। मेरी नीच भावनाओं के साथ आप किसी तरह के ढेर में किसी लड़के की तरह खेले। एक लंबे समय से पहले कर्नल, मैं पहले से ही यह सब पूर्वाभास करता हूँ। यही कारण है कि मैं बहुत समय पहले आपकी रोटी से घुट रहा हूँ, इस रोटी को छोड़ रहा हूँ। यही कारण है कि आपके पंख बिस्तर ने मुझे दबाया, मुझे कुचल दिया, पोषित नहीं। यही कारण है कि आपकी चीनी, आपकी मिठाई मेरे लिए काली मिर्च थी, मिठाई नहीं। नहीं कर्नल, अकेले रहते हैं, अकेले समृद्ध होते हैं और थॉमस को अपनी शोकपूर्ण यात्रा पर जाने के लिए छोड़ देते हैं। उसकी पीठ पर एक बैग होता है। तो ये होगा कर्नल, तुमने मेरा दिल कैसे तोड़ा। मेरी नीच भावनाओं के साथ आप किसी तरह के ढेर में किसी लड़के की तरह खेले। एक लंबे समय से पहले कर्नल, मैं पहले से ही यह सब पूर्वाभास करता हूँ। यही कारण है कि मैं बहुत समय पहले आपकी रोटी से घुट रहा हूँ, इस रोटी को छोड़ रहा हूँ। यही कारण है कि आपके पंख बिस्तर ने मुझे दबाया, मुझे कुचल दिया, पोषित नहीं। यही कारण है कि आपकी चीनी, आपकी मिठाई मेरे लिए काली मिर्च थी, मिठाई नहीं। नहीं कर्नल, अकेले रहते हैं, अकेले समृद्ध होते हैं और थॉमस को अपनी शोकपूर्ण यात्रा पर जाने के लिए छोड़ देते हैं। उसकी पीठ पर एक बैग होता है। तो यह होगा कर्नल, तुमने मेरा दिल कैसे तोड़ा। मेरी नीच भावनाओं के साथ आप किसी तरह के ढेर में किसी लड़के की तरह खेले। एक लंबे समय से पहले कर्नल, मैं पहले से ही यह सब पूर्वाभास करता हूँ। यही कारण है कि मैं बहुत समय पहले आपकी रोटी से घुट रहा हूँ, इस रोटी को छोड़ रहा हूँ। यही कारण है कि आपके पंख बिस्तर ने मुझे दबाया, मुझे कुचल दिया, पोषित नहीं। यही कारण है कि आपकी चीनी, आपकी मिठाई मेरे लिए काली मिर्च थी, मिठाई नहीं। नहीं, अकेले रहते हैं, अकेले समृद्ध होते हैं और थॉमस को अपनी शोकपूर्ण यात्रा पर जाने के लिए छोड़ देते हैं। उसकी पीठ पर एक बैग होता है। तो यह होगा कर्नल, आपकी मिठाइयां मेरे लिए काली मिर्च थीं, मिठाई नहीं। नहीं कर्नल, अकेले रहते हैं, अकेले समृद्ध होते हैं और थॉमस को अपनी शोकपूर्ण यात्रा पर जाने के लिए छोड़ देते हैं। उसकी पीठ पर एक बैग होता है। तो यह होगा कर्नल, आपकी मिठाइयां मेरे लिए काली मिर्च थीं, मिठाई नहीं। नहीं कर्नल, अकेले रहते हैं, अकेले समृद्ध होते हैं और थॉमस को अपनी शोकपूर्ण यात्रा पर जाने के लिए छोड़ देते हैं। उसकी पीठ पर एक बैग होता है। तो यह होगा कर्नल, नहीं थॉमस नहीं, यह ऐसा नहीं होगा, यह नहीं हो सकता। एक पूरी तरह से नष्ट चाचा विलाप कर रहा था। हाँ कर्नल, हाँ, ऐसा होगा, क्योंकि ऐसा होना चाहिए। कल मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ। अपने लाखों डालो, मेरे सभी रास्ते फैलाओ, मास्को के लिए सभी तरह से क्रेडिट टिकट के साथ, और मैं गर्व से आपके टिकटों के माध्यम से जाना जाएगा। यह एक ही पैर, कर्नल रौंद, प्रदूषित, इन टिकटों को कुचल दें और थॉमस ऑपिसिन को उसकी आत्मा के बड़प्पन के साथ खिलाया जाएगा, मैंने कहा और साबित किया। अलविदा कर्नल, अलविदा कर्नल। और थॉमस फिर से कुर्सी से उठने लगे। क्षमा करें, क्षमा करें थॉमस, भूल जाओ, भीख मांगने वाली आवाज में चाचा को दोहराया। क्षमा करें, लेकिन आपको मेरी माफी की आवश्यकता क्यों है? ठीक है, ठीक है, मान लीजिए कि मैं आपको क्षमा करता हूँ। मैं एक ईसाई हूँ, मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन क्षमा कर सकता हूँ। मैंने आपको पहले ही लगभग माफ कर दिया है, लेकिन अपने लिए तय करें, क्या कम से कम कुछ सामान्य ज्ञान और आत्मा का बड़प्पन होगा अगर मैं कम से कम एक मिनट के लिए आपके घर में रहूं? आखिरकार आपने मुझे बाहर निकाल दिया। थॉमस के अनुसार शानदार, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इसके अनुसार क्या यह सुसंगत है, लेकिन क्या अब हम आपस में बराबर हैं? क्या आपको समझ नहीं आ रहा है कि मैं इसलिए बोलने के लिए आपको मेरे बड़प्पन से कुचल दिया और आपने अपने अपमानजनक कार्य से खुद को कुचल दिया? तुम कुचले जाते हो और मैं ऊंचा हो जाता हूँ। समानता कहाँ है? क्या ऐसी समानता के बिना दोस्त बनना संभव है? संभव है। मैं यह कहता हूँ, दिल को रोना और जीतना नहीं, आप पर चढ़ना नहीं, जैसा कि आप सोच सकते हैं। लेकिन मैं खुद एक दिल रोना। थॉमस, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, और यह एक ही व्यक्ति है, ने थॉमस को जारी रखा, कठोर स्वर को आनंदित करने के लिए बदल दिया। वही व्यक्ति जिसके लिए मैं रात में इतनी बार नहीं सोया हूँ, कितनी बार यह हुआ। मेरी रातों की नींद हराम होने पर मैं बिस्तर से बाहर निकला, एक मोमबत्ती जलाई और खुद से कहा, अब वह शांति से सोता है, आपसे उम्मीद करता है। सो मत थॉमस, उसके लिए देखो, यदि आप इस व्यक्ति की भलाई के लिए कुछ और आविष्कार करते हैं। थॉमस ने अपनी रातों की नींद हराम करने के बारे में यही सोचा। कर्नल, और इस तरह इस कर्नल ने उसे भुगतान किया। लेकिन सुंदर, सुंदर, लेकिन मैं इसके लायक हूँ। थॉमस, मैं फिर से आपकी दोस्ती के लायक हूँ। मैं आपकी कसम खाता हूँ। वर्णन करें, गारंटी कहाँ है? एक ईसाई के रूप में मैं आपको माफ कर दूंगा और यहाँ तक कि आपसे प्यार भी करूंगा, लेकिन एक व्यक्ति और एक महान व्यक्ति के रूप में मैं अनिवार्य रूप से आपका तिरस्कार करूंगा। मुझे चाहिए, मुझे तुम्हारा तिरस्कार करना चाहिए। मैं इसे नैतिकता के नाम पर मानता हूँ, क्योंकि मैं आपको यह दोहराता हूँ, आपने खुद को बदनाम किया और मैंने आपके कार्यों का अच्छा प्रदर्शन किया। खैर, कौन तुम्हारा एक समान कार्य करेंगे? उनमें से कितने पैसे के ऐसे असंख्य को मना कर देंगे जिसे उन्होंने मना कर दिया था? हालांकि एक भिखारी, सभी थॉमस द्वारा तिरस्कृत, महानता के लिए प्यार से बाहर। नहीं कर्नल, मेरे साथ तुलना करने के लिए अब आपको कई करतब पूरे करने होंगे, और जब आप मुझे बता भी नहीं सकते तो आप क्या कर सकते हैं? आप अपने स्तर की तरह। लेकिन बोलो, आप नौकर कैसा है थॉमस? लेकिन मैंने आपको दोस्ती से कहा था। आप चाचा रोया, मुझे नहीं पता था कि आपके लिए क्या अप्रिय था, हे भगवान। लेकिन अगर मैं केवल जानता था। आपने थॉमस को जारी रखा, आप जो नहीं कर सकते थे या बेहतर अनुरोधों के सबसे खाली, सबसे तुच्छ को पूरा नहीं करना चाहते थे। जब मैंने आपको एक सामान्य के रूप में बताने के लिए कहा, आपका महामहिम। लेकिन थॉमस, क्योंकि यह पहले से ही था, इसीलिए बोलने के लिए उच्चतम स्पर्श, थॉमस, उच्च स्पर्श, किसी प्रकार के पुस्तक वाक्यांश की पुष्टि की।
और इसे तोते की तरह दोहराएं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपने मुझे अपमानित किया है? मुझे यह बताने से इनकार कर दिया है कि आपका महामहिम मेरे कारणों को न समझकर मुझे बदनाम कर दिया, मुझे एक पीले घर के योग्य मूढ़ी बना दिया। ठीक है, क्या मैं वास्तव में यह नहीं समझता कि मैं खुद हास्यास्पद होगा यदि मैं एक महामहिम कहा जाना चाहता था? मैं जो इन सभी रैंकों और सांसारिक महानता को तुच्छ समझते हैं, यदि वे पुण्य से पवित्र नहीं हैं, एक लाख के लिए मैं पुण्य के बिना एक सामान्य रैंक नहीं ले सकता। इस बीच आपने मुझे पागल माना। अपने भले के लिए मैंने अपने गौरव का त्याग किया और स्वीकार किया कि आप आप मुझे पागल समझ सकता है। तुम और तुम्हारा वैज्ञानिकों अपने दिमाग को प्रबुद्ध करने, अपनी नैतिकता विकसित करने और नए विचारों की किरणों पर आपको डालने के लिए केवल एक चीज थी कि मैंने आपसे एक शीर्षक की मांग करने का फैसला किया। मैं सिर्फ यह चाहता था कि आप दुनिया की सबसे ऊंची रोशनी के साथ जनरलों का सम्मान करते रहें। मैं आपको यह साबित करना चाहता था कि की रैंक उदारता के बिना कुछ भी नहीं है और गमन पर आनंदित होने के लिए कुछ भी नहीं है। रोशनी के साथ जनरलों का सम्मान करते रहें। मैं आपको यह साबित करना चाहता था कि की रैंक उदारता के बिना कुछ भी नहीं है और यह कि आपके सामान्य के आगमन पर आनंदित होने के लिए कुछ भी नहीं है। शायद जो लोग आपके पास पुण्य स्टैंड से रोशन होते हैं, लेकिन आपने एक कर्नल के रूप में अपनी रैंक के साथ मेरे सामने लगातार पीछा किया कि आपके लिए मुझे बताना पहले से ही मुश्किल था। आपका महामहिम, यही कारण है कि जहां है, ये वह जगह है जहां उसकी तलाश है और कुछ नियति के स्पर्श में नहीं। पूरा कारण ये है कि आप एक कर्नल हैं और मैं सिर्फ थॉमस हूं। नहीं थॉमस, नहीं, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ऐसा नहीं है। आप एक वैज्ञानिक हैं, आप सिर्फ थॉमस नहीं हैं। मैंने पढ़ा, इसे पढ़ें। ठीक, तो मुझे बताएं, यदि आप पढ़ते हैं जैसा कि आपकी राय में है, क्या मैं योग्य हूं या सामान्य रैंक का नहीं? निर्णायक रूप से और तुरंत उत्तर दें, योग्य या नहीं। मैं आपके दिमाग, आपके विकास को देखना चाहता हूं। ईमानदारी के लिए, निस्वार्थता के लिए, मन के लिए, आत्मा के उच्चतम बड़प्पन के लिए योग्य, गर्व से कहा चाचा। और यदि आप योग्य हैं तो आप मुझे क्यों नहीं बताते? आपका महामहिम थॉमस, मैं शायद कहूंगा, और मैं मांग करता हूं, और अब मैं मांग करता हूं कर्नल, मैं जोर देता हूं और मांग करता हूं। मैं देखता हूं कि यह आपके लिए कितना कठिन है और इसीलिए मैं इसकी मांग करता हूं। आपकी ओर से यह बलिदान आपके कर्तव्य का पहला चरण होगा, क्योंकि इसे मत भूलना, आपको मेरे साथ तुलना करने के लिए कई कारनामे करने होंगे। आपको अपने आप पर हावी होना चाहिए और फिर केवल मैं आपकी ईमानदारी पर विश्वास करूंगा। कल मैं आपको बताऊंगा थॉमस, आपका महामहिम। नहीं, कल नहीं कर्नल, कल खुद से। मैं मांग करता हूं कि अब आप मुझे बताएं, आपका महामहिम, कृपया। थॉमस, मैं तैयार हूं, लेकिन यह अब कैसे है? थॉमस, अब क्यों नहीं? या आपको शर्म आती है? इस मामले में अगर आप शर्मिंदा हैं तो मैं नाराज हूं। ठीक है, शायद थॉमस, मैं तैयार हूँ, मुझे भी गर्व है, लेकिन यह कैसे है? थॉमस, बिना किसी कारण के। हेलो, आपका महामहिम, आखिरकार यह असंभव है। नहीं नहीं, हेलो, आपका महामहिम, यह एक आक्रामक स्वर है, यह एक मजाक की तरह है। मैं अपने साथ ऐसे चुटकुलों की अनुमति नहीं दूंगा। अपने होश में आओ, तुरंत अपने होश में आओ कर्नल, अपना स्वर बदलो। क्या आप मजाक नहीं कर रहे हैं थॉमस? सबसे पहले मैं नहीं, आप, इगोर इलिच, और आप इसे मत भूलना। और थॉमस नहीं, लेकिन थॉमस फोमिच। हाँ, गौली द्वारा थॉमस फोमिच। मुझे खुशी है, मैं अपनी पूरी ताकत से खुश हूँ। बस मैं क्या कहता हूँ, आपको शब्द में जोड़ना मुश्किल लगता है। आपका महामहिम, यह समझ में आता है, आपको लंबे समय से समझाया गया होगा। यह भी बहाना है, खासकर अगर एक व्यक्ति लेखक नहीं। यदि आप इसे अधिक सम्मानपूर्वक रखते हैं, यदि आप लेखक नहीं हैं तो मैं आपकी मदद करूंगा। मेरे पीछे आओ। महामहिम, खैर, आपका महामहिम, नहीं आए, नहीं, अच्छी तरह से महामहिम, लेकिन बस आपका महामहिम, मैं तुमसे कहता हूँ कर्नल, अपना स्वर बदलो। मुझे यह भी उम्मीद है कि अगर मैं आपको थोड़ा झुकने के लिए आमंत्रित करता हूं तो आप नाराज नहीं होंगे और साथ ही साथ वाहिनी को आगे झुकाएंगे। वे सामान्य के साथ कहते हैं, वाहिनी को आगे झुकाते हैं, इस प्रकार सम्मान और तत्परता व्यक्त करते हैं। इसलिए बोलने के लिए, उसके निर्देशों पर उड़ान भरने के लिए, मैं खुद सामान्य समाजों में रहा हूं और मुझे यह सब पता है। खैर सर, आपका महामहिम, महामहिम, मैं कितना अविश्वसनीय रूप से खुश हूं कि आखिरकार मुझे आपसे माफी मांगने का अवसर मिला है कि महामहिम की आत्मा पहली बार नहीं पहचानी। मैं आपको आश्वस्त करने का साहस करता हूं कि अब से मैं अपने कमजोर बलों को आम के लाभ के लिए नहीं छोड़ूंगा। खैर, आपके साथ बहुत अच्छा है। बेचारे चाचा, उसे यह सब बकवास वाक्यांश द्वारा वाक्यांश, शब्द द्वारा शब्द दोहराना था। मैं खड़ा था और दोषी की तरह शर्मा गया। गुस्सा ने मेरा गला घोंट दिया। ठीक है, क्या आप अब महसूस नहीं करते हैं, यातनाकर्ता ने कहा, कि आप अचानक अपने दिल में हल्का महसूस करते हैं, जैसे कि कोई परी आपकी आत्मा में उड़ रही थी? क्या आप इस परी की उपस्थिति महसूस करते हैं? मुझे उत्तर दो। हाँ थॉमस, वास्तव में किसी तरह इसे आसान बना दिया, ने चाचा को जवाब दिया, जैसे कि आपके दिल ने खुद को हरा दिया, इसलिए बोलने के लिए कुछ और में डूब गया। हाँ थॉमस, वास्तव में, जैसे कि यह घड़ी की कल की तरह चला गया था। घड़ी की कल की तरह? उम, हालांकि मैंने आपको तेल के बारे में नहीं बताया, खैर वैसे भी यही इसका मतलब है। कर्नल, एक पूर्ण कर्तव्य, खुद को हराओ। आपको गर्व है, बेहद गर्व है, सेल्फ लविंग। थॉमस, मैं देख रहा हूँ, चाचा ने एक आह के साथ जवाब दिया। आप स्वार्थी हैं, और यहाँ तक कि स्वार्थी भी। मैं स्वार्थी हूँ। हालांकि थॉमस, और मैं इसे देखता हूँ, जब से मैंने तुम्हें पहचाना, मैंने भी सीखा। मैं खुद अब एक पिता के रूप में कहता हूँ, एक सौम्य माँ के रूप में, आप सभी को आपसे दूर करते हैं और भूल जाते हैं कि स्नेही बछड़ा दो गर्भाशय चूसता है। सच? और यह थॉमस, आप असभ्य हैं। आप इतनी बेरहमी से मानव हृदय में धकेल रहे हैं, इसीलिए गर्व से ध्यान आकर्षित कर रहे हैं कि एक सभ्य व्यक्ति तुच्छ भूमि के लिए आपसे दूर भागने के लिए तैयार है। चाचा ने फिर से गहरी सांस ली। अधिक कोमल, अधिक चौकस, दूसरों से अधिक प्यार करने वाले, दूसरों के लिए खुद को भूल जाओ, फिर वे आपके बारे में याद करेंगे। दूसरों के साथ जियो और जियो, यहाँ मेरा नियम है। धैर्य रखें, काम करें, प्रार्थना करें और आशा करें। ये ऐसे सत्य हैं जिन्हें मैं एक बार मानवता के लिए प्रेरित करना चाहूंगा। उनसे लड़ो और फिर मैं सबसे पहले अपना दिल तुम्हारे सामने प्रकट करूंगा। मैं तुम्हारी छाती पर रोऊंगा यदि आवश्यक हो, और फिर मैं, हमें मेरी दया हो सकती है, लेकिन आपकी दया आखिरकार ऊब जाएगी। कहने की अनुमति के साथ मीठी आंखों वाला आदमी गवरिल की श्रद्धा में बात की। यह सच है थॉमस, मुझे यह सब महसूस होता है। एक असंतुष्ट चाचा ने दम तोड़ दिया, लेकिन यह मेरी सारी गलती नहीं है थॉमस। उन्होंने मुझे बहुत बड़ा किया, सैनिकों के साथ रहते थे, और मैं आपको शपथ दिलाता हूँ थॉमस, और मुझे पता था कि कैसे महसूस करना है। उन्होंने रेजिमेंट को अलविदा कहा, इसलिए सभी हुसर्स, मेरा पूरा डिवीजन बस रोया, कहा कि जैसे कि मुझे नहीं किया जा सकता। मैंने तब सोचा था कि मैं शायद वह व्यक्ति नहीं हूं जो मर गया। फिर से एक स्वार्थी विशेषता, फिर से मैं तुम्हें गर्व पर पकड़। आप घमंड करते हैं और मुझे गुस्सर के आंसुओं से धकेल देते हैं। मैं किसी आंसू का घमंड क्यों नहीं करता? लेकिन कुछ होगा, लेकिन यह होगा शायद से। यह है कि यह जीभ से कैसे गिर गया। थॉमस ने दिल नहीं खोया, अच्छे पुराने समय को याद किया। अच्छा समय स्वर्ग से नहीं गिरता है, लेकिन हम इसे करते हैं, यह हमारे दिल में है। ईगोर इलिच, क्यों मैं हमेशा खुश हूं और दुख के बावजूद संतुष्ट, आत्मा में शांत और किसी को परेशान नहीं करता, सिवाय एक मूर्ख सवारी के वैज्ञानिकों को जिसे मैं नहीं छोड़ता और छोड़ना नहीं चाहता। मुझे मूर्ख पसंद नहीं है। और ये वैज्ञानिक क्या है? विज्ञान का आदमी। हाँ, विज्ञान उसके लिए एक इन्फ्लेटेबल चीज है, विज्ञान नहीं। कुआं, वह क्या आपने बिल्कुल बोला, चलो उसे यहाँ ले आओ, चलो यहाँ सभी वैज्ञानिकों को मिलता है। मैं हर चीज का खंडन कर सकता हूँ, मैं उनके सभी प्रावधानों का खंडन कर सकता हूँ। मैं आत्मा के बड़प्पन के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। बेशक थॉमस, बिल्कुल, किसे शक है? डेव चा, उदाहरण के लिए मैंने मन, प्रतिभा, विशाल मन, न मानव हृदय का ज्ञान, आधुनिक साहित्य का ज्ञान दिखाया। मैंने दिखाया और शानदार ढंग से लॉन्च किया कि कैसे एक प्रतिभाशाली व्यक्ति के बीच बातचीत के लिए एक उच्च विषय अचानक कुछ कुमारिंस्की से आ सकता है। कुआं, क्या उनमें से किसी ने मेरी सराहना की है? नहीं, दूर हो गया। मुझे यकीन है कि उसने आपको पहले ही बता दिया था कि मुझे कुछ भी पता नहीं है। और यहाँ शायद मैकियावेल खुद या कुछ मर्कडांटे उनके सामने बैठे थे, और यह केवल उनकी गलती है कि वह गरीब हैं और अज्ञात में नहीं। ये उनके लिए काम नहीं करेगा। मैं कोरोकिन के बारे में अधिक सुनता हूँ। ये किस तरह का हंस है? यह थॉमस एक स्मार्ट व्यक्ति है, विज्ञान का आदमी है। मैं उसका इंतजार कर रहा हूँ। यह निश्चित रूप से अच्छा होगा। थॉमस, उम, मुझे शक है, शायद कुछ आधुनिक गधा किताबों से लदी। उनमें कोई आत्मा नहीं है कर्नल, उनमें कोई दिल नहीं है। और पुण्य के बिना छात्रवृत्ति के बारे में क्या? नहीं थॉमस, नहीं, उन्होंने पारिवारिक सुख की बात कैसे की? तो दिल अपने आप में, थॉमस, उम, हम देखेंगे, हम कोरोविना को भी चिन्हित करेंगे। लेकिन सुंदर ने थॉमस को कुर्सी से उठते हुए निष्कर्ष निकाला, मैं आपको अभी तक माफ नहीं कर सकता। कर्नल, शिकायत खूनी थी, लेकिन मैं प्रार्थना करूंगा और शायद भगवान दुनिया को अपमानित दिल में भेज देंगे। हम इस बारे में कल बात करेंगे और अब मुझे जाने दो, मैं थका हुआ और कमजोर हूँ। थॉमस, चाचा ने बंद कर दिया, क्योंकि आप वास्तव में थक गए हैं। तुम्हें पता है, क्या आप कुछ खाना चाहेंगे? मैं अब ऑर्डर करूंगा। एक काट लो। हाँ हाँ हाँ, काटो, थॉमस ने अवमानना हंसी के साथ जवाब दिया। पहले वे आपको जहर देंगे और फिर वे पूछते हैं कि क्या आप खाना चाहते हैं? दिल के घाव कुछ उबले हुए कवक या गीले सेब के साथ ठीक करना चाहते हैं? क्या दयनीय सामग्री है आप, कर्नल? ए थॉमस, मैं हंसमुख होकर मेरे दिल के नीचे से, अच्छा अच्छा, उसके बारे में पर्याप्त। मैं जा रहा हूँ और आप तुरंत अपने माता पिता के पास जाते हैं। अपने घुटनों पर गिरो, रो, लेकिन उससे क्षमा मांगो। तुम्हारा कर्तव्य है, तुम्हारा कर्तव्य है। आ थॉमस, मैंने हर समय केवल इसके बारे में सोचा है। अब भी आपके साथ बोलते हुए मैं इसके बारे में सोच रहा था। मैं भोर से पहले ही उसकी गोद में खड़े होने के लिए तैयार हूँ। लेकिन सोचिए थॉमस, मुझे क्या चाहिए? आखिरकार यह अनुचित है क्योंकि यह क्रूर है। थॉमस, काफी उदार बनो, मुझे पूरी तरह से खुश करो, सोचो, हल करो और फिर फिर मैं कसम खाता हूँ। नहीं इगोर इलिच, नहीं, ये मेरे व्यवसाय में से कोई नहीं है, थॉमस ने उत्तर दिया। आप जानते हैं कि मैं इस सब में हस्तक्षेप नहीं करता, अर्थात आप मान लीजिए और आश्वस्त हैं कि मैं सब कुछ पैदा करूंगा, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, इस व्यवसाय की शुरुआत से मैंने खुद को पूरी तरह से समाप्त कर दिया। यहाँ केवल आपके माता पिता की इच्छा है और वह निश्चित रूप से आपको अच्छी तरह से चाहती है। जाओ, जल्दी करो, उड़ो और अपनी आज्ञाकारिता के साथ परिस्थितियों को सही करो। सूरज आपके गुस्से में सेट नहीं हो सकता है और मैं और मैं पूरी रात तुम्हारे लिए प्रार्थना करूंगा। मैं लंबे समय से नहीं जानता कि एक सपना क्या है। इगोर इलिच, अलविदा। मैं आपको क्षमा करता हूँ, बूढ़ा आदमी, उसने जोड़ा, गवरिल की ओर मुड़ गया। मुझे पता है कि आपने अपने दिमाग से काम नहीं किया है। मुझे माफ कर दो अगर मैंने तुम्हें ए नाराज किया। अलविदा, अलविदा, सब कुछ अलविदा, और भगवान आपको आशीर्वाद दें। थॉमस बाहर चला गया। मैं तुरंत कमरे में चला गया। क्या आपने छिपकर देखा? चाचा रोया। हाँ चाचा, मैं सुन लिया। आप और आप दोनों उसे बता सकते हैं। आपका महामहिम, क्या करें भाई, मुझे भी गर्व है, यह एक उच्च उपलब्धि के लिए कुछ भी नहीं है, लेकिन क्या एक महान, कितना उदासीन, क्या एक महान व्यक्ति। सरगेई, आपने सुना, और मैं इस पैसे के साथ कैसे मिल सकता है? अर्थात मुझे अभी समझ नहीं आया है। मेरा दोस्त, मैं भावुक था, मैं उग्र था, मैं उसे समझ नहीं पाया, मुझे उस पर शक था, उसे दोषी ठहराया, लेकिन नहीं, वह मेरा प्रतिद्वंद्वी नहीं हो सकता। मैं इसे अभी देखता हूँ। क्या आपको याद है कि पैसे देने से इनकार करने पर उसके पास क्या महान अभिव्यक्ति थी? ठीक है चाचा, आप जितना चाहें उतना गर्व करें, और मैं जा रहा हूँ, अधिक धैर्य नहीं है। पिछली बार मैं कहता हूँ, कहो तुम मुझसे क्या मांगते हो? आपने फोन क्यों किया और आपको क्या उम्मीद है? और अगर यह खत्म हो गया है और मैं तुम्हारे लिए बेकार हूँ तो मैं जा रहा हूँ। मैं ऐसे चश्मे को सहन नहीं कर सकता। आज मैं जा रहा हूँ। मेरा दोस्त, मेरे चाचा हमेशा की तरह उपद्रव करते हैं। केवल दो मिनट प्रतीक्षा करें। मैं, मेरा भाई, अब माँ के पास जा रहा हूँ। वहां मुझे खत्म करना है।
एक महत्वपूर्ण, महान, विशाल बात, और आप थोड़ी देर के लिए अपनी जगह पर जाते हैं। यहाँ गवरिल्ला आपको गर्मियों के पुनर्निर्माण के लिए ले जाएगा। क्या आप गर्मियों के पुनर्निर्माण को जानते हैं? ये बैठ गया है, मैंने पहले ही आदेश दिया और आपका सूटकेस वहां स्थानांतरित कर दिया गया। और मैं वहां रहूंगा, मैं माफी मांगूंगा, मैं एक बात तय करूंगा, अब मुझे पता है कि ये कैसे करना है, और फिर तुरंत आपको, और फिर मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, आखिरी लाइन के लिए सब कुछ। मैं तुम्हारे सामने अपनी पूरी आत्मा बिछा दूंगा। और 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 किसी दिन हमारे लिए खुशी के दिन आएंगे। दो मिनट, केवल दो मिनट, सर्गेई। उसने मेरा हाथ हिलाया और जल्दबाजी में बाहर चला गया। करने के लिए कुछ भी नहीं था। मुझे फिर से गवरिला के साथ जाना पड़ा। गैवरिले ने मुझे जो आउट बिल्डिंग दी थी उसे पुरानी मेमोरी से बाहर नया कहा जाता था, लेकिन बहुत समय पहले पूर्व जमींदारों द्वारा बनाया गया था। यह एक सुंदर लकड़ी का घर था, पुराने घर से कुछ कदम की दूरी पर, बगीचे में ही। तीन तरफ वह छत की अपनी शाखाओं को छूते हुए लंबे पुराने लिंडन से घिरा।